पवन जी माँ का एकदम माँ का भक्त है। जो लड़का माता पिता का भक्त रहेगा वो शादी के बाद भी नहीं बदल सकता है। ये देशवा न्यूज़ को पहली बार रो रो के बोली, तब हम समझ गए कि मिलन का अ, नेचर बना लिए आप। हम तब समझे कि आप मिल जाएँगे ज्योति जी। तो पत्नी हैं आप, आपका पति रुसा हुआ है, आप मनाइए पति को। अंतिम में ज्योति जी मानी बात, उनके पिताजी हमको काउंटर कर दिए। ज्योति जी तो हमको पवन जी से मिलाना था, तो हम ज्योति जी को ज्ञान देते गए, देते गए, देते गए, उनको ज्ञान आते गया। चूँकि ज्योति जी भी हमारा एक ही इंटरव्यू भी मिस नहीं करती है। तब ज्योति जी को ज्ञान आया। एक विजेंद्र कोई बुड़बक था, वो कह रहा था दोस्तें मिलने नहीं देता है उसको, जब तक दोस्त रहेगा तब तक कुछ नहीं होगा, दोनों का मिलन नहीं होगा, ना ज्योति जी को ना पवन जी एक नहीं होंगे। और वो बीमारी ही नहीं था।
नमस्कार, मेरा नाम तेजा है और आप सभी Headline Bharat देख रहे हैं। अभी हमारे साथ संतोष सर है और आरती स्टूडियो में मौजूद हैं। यहाँ पर तमाम मुद्दों को लेकर बात करेंगे। आइए डायरेक्ट जुड़ते हैं और बात करने की कोशिश करते हैं। पहले सर स्वागत है, कैसे हैं आप?
धन्यवाद आपको, और सभी लोग खुश रहें, आबाद रहें, फूले फले।
आरती स्टूडियो में आए हुए हैं, इतने सारे लोग, नए नए सिंगर आए हुए हैं। किस तरह का गाना लाकर आ रहे हैं, किस तरह का बवाल होने वाला है?
देखिए, भोजपुरी हमारे यहाँ चलता है, भोजपुरी हो गया, मगही हो गया, खोरठा हो गया, हिंदी भी चलता है, ठीक है। अगर पंजाबी में भी होता है, लेकिन पंजाबी में अपना गा लेते हैं, हिंदी के टाइप पर लिख देते हैं, उसी अनुसार से गवा लेते हैं। यानी हर एक भाषा, बंगाली, उड़िया छोड़ के। और यही सिंगर हैं, डॉक्टर श्याम सुंदर भारती नाम है इनका। हमको लगता है कि छः सात आठ सॉन्ग गवा चुके हैं, रिलीज भी कर दिए हैं, ऑडियो वीडियो। ये पचमा बार आए हैं स्टूडियो, बहुत अच्छे सिंगर हैं, जैसे गवाते हैं पकड़ के गा लेते हैं।
अ, सर पहले ये बताइए कि पाँच छः गाने यहाँ पर आपने रिकॉर्ड किए, रिलीज भी हो चुके हैं। स्टूडियो कैसा है और सर के लोग क्या कहिएगा, कितने अच्छे से गवाते हैं, कितना कंफर्ट फील करते हैं यहाँ पे आप?
जितना कहा जाए उतना कम पड़ेगा। और हम तो यही कहेंगे कि और जो भी सिंगर जो हैं, नए सिंगर हैं, यहाँ आ जाने के बाद फिर कहीं दूसरा जगह जाने की उनको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि संतोष सर ऐसे मतलब ये हैं, हम यहाँ देखे हैं कि गूंगा भी आकर के यहाँ गाना सिखा देते हैं, सिंगर बना देते हैं। सर जी के अंदर इतना टैलेंट है। और क्या बताया जाए।
कुछ गाना हो जाए दर्शकों के लिए।
अभी गाना इसके पहले मेरा आया था, जो स्कूल में भी बच्चे लोगों के लिए भी मतलब कि गाए थे कि बबुआ पढ़ लिख के होई बजुआन, बबुआ बबुआ पढ़ लिख के होई बजुआन, बबुआ चढ़ब हाथी घोड़ा पूस पक विमान बबुआ।
ये रिलीज करा चुके।
ये रिलीज़ हो चुका है।
ये आरसीएम कंपनी से इनका गाना रिलीज़ जो गाए हैं ना, आरसीएम कंपनी से रिलीज़ हम करा चुके हैं और अच्छा व्यू जा रहा है इनके गाने पर।
क्या कहना सर?
तो इधर हाल ही रिलीज़ कराए हैं। आज इनका दो गाना है, एक माता का है, भक्ति का है, एक लोकगीत है। आज वही गवा रहे हैं।
अ, वैसे तो आप अक्सर नए सिंगरों को मौका देते हैं, नए कलाकार को यहाँ से उभारने की कोशिश करते हैं और भोजपुरी में अपने से कई सिंगर भी दिए हैं, जो आजकल मार्केट में बज भी रहे हैं। सर भोजपुरी को लेकर क्या सोचते हैं, जिस तरह से आरोप प्रत्यारोप लग रहा है, जिस तरह से नए कोई हीरोइन आती है, कोई लड़की आती है, किसी स्टार पर बेबुनियाद आरोप लगाने लगती है बिना सबूत के या सबूत के, इसी मामले को कैसे देखते हैं?
देखिए, ये सब निजी मामला है किन्हीं का, तो हम लोग तो देखिए काम करते रहते हैं स्टूडियो में, शूटिंग भी करते हैं, फुर्सत हम लोग को नहीं मिलता है। ऐसा नहीं होना चाहिए। कोई भी लड़की है किन्हीं का भाई, बच्ची है, अब किन्हीं का लड़का भी है, तो दोनों का बदनामी नहीं होना चाहिए। काहे कि लड़का-लड़की थोड़ा-सा इस उम्र में नादानी कर देता है। इसका सारा मतलब कि उनके पिता पर, माँ पर पड़ता है, परिवार पर पड़ता है। तो हम तो यही कहेंगे जैसे देखिए कोई आदमी गाछ लगाया आम का अपने बगीचे में माता-पिता, इसे हम ऐसा ही करके आपको बताएँगे, ओपनली किसी के बारे में नहीं हम बताते हैं। मैं मेरा पुराना अथी रहता है। तो आम का गाछ लगाए हैं जी, अपने बगिया में लगाया है वो किसान, पिताजी, माता। और उसको जैसे ही बेटा का शादी करता है या बेटा अपने से किसी से लव कर लिया, वो गाछ को उखाड़ने का प्रयास किया जाता है, लड़की वाले की तरफ से। मतलब पूरा गाछ, मतलब मालदा आम लग गया, बचपन से जो सींचा है उस गाछ को और आप जब मालदा आम फड़ने लगा, उस गाछ को ही उखाड़ करके अपने आँगन में लगाना। यही मैटर पवन जी का था, जो कि सारा मीडिया आ जाते थे, हमसे बैठ लेते थे, हम बता बता देते थे।
सही बात।
यही मैटर था, यही बीमारी था। एक विजेंद्र कोई बुड़बक था, वो कह रहा था दोस्तें मिलने नहीं देता है उसको, जब तक दोस्त रहेगा तब तक कुछ नहीं होगा, दोनों का मिलन नहीं होगा, ना ज्योति जी को, ना पवन जी एक नहीं होंगे। और वो बीमारी ही नहीं था। तो बुड़बक आदमी है, वीडियो वीडियो बनाता है और क अभी हम झाड़ा फिरने जा रहे हैं, अभी हम मुँह धो रहे हैं, अभी हम अंगना बटोर रहे हैं, मतलब यही काम करता है। तो देखिए उम, किसी के बारे में गलत बयानी मत करिए।
जी।
पवन जी सुपरस्टार हैं, सब लोग जानते हैं, उनको फुर्सत नहीं मिलता है, जैसे हम लोग को नहीं मिलता है। वो क्यों गलत काम करेंगे जी आपके बेटी से, बच्ची से? और उनकी माँ ललायत रहती है बहू के लिए, आज भी।
तो ये गलत बयानी करना विजेंद्र बुड़बक नहीं करना चाहिए। बीमारी था लड़का का दोहन शोषण, जो कि मैं सारा मीडिया को बता चुका था। अब मिलियन मिलियन उनका भी हो गया है पत्रकार बंधु को। तो सही बात वही था बीमारी। तो आज भी अब अब ज्योति जी तो हमको पवन जी से मिलाना था, तो हम ज्योति जी को ज्ञान देते गए, देते गए, देते गए, उनको ज्ञान आते गया। चूँकि ज्योति जी भी हमारा एक ही इंटरव्यू भी मिस नहीं करती है। तब ज्योति जी को ज्ञान आया, तब पहले तो कहती थी काने कच्चा है लड़का को, हम कैसे पवन जी से बात करेंगे, हम नहीं बात करेंगे, मेरा भी तो रिस्पेक्ट सेल्फ मतलब ये है, इमेज है, ऐसे है, ऐसे वो बोलती थी। हम कहें नहीं बाबू, पत्नी हैं आप, आपका पति रुसा हुआ है, आप मनाइए पति को। अंत में ज्योति जी मानी बात, उनके पिताजी हमको काउंटर कर दिए, हम भी उनको काउंटर करते गए, छोड़े नहीं, क्योंकि हमको तो मिलाना था दोनों को।
सही बात।
तब ज्योति जी को जब ज्ञान आ गया कि सही बोल रहे हैं डायरेक्टर वहां का पटना का, तब जाके ज्योति जी भी हम मेरा काउंटर करना बंद कर दी और उनके पिताजी भी काउंटर करना बंद कर दिए। और तब मेरे बात पर राजी हुई, तो रो रो के देशवा न्यूज को पहली बार रो रो के बोली, तब हम समझ गए कि मिलन का, अ, नेचर बना लिए आप। हम तब समझे कि अब मिल जाएंगे ज्योति जी। तो वही हुआ, अब वो ज्योति जी नॉर्मल हुई तो पवन जी से, पवन जी उस इंटरव्यू को जब देखे कि अरे भी तो रो रही है, हपट के अपना लिए जी। पवन जी का जो डर था वो खत्म हो गया। पवन जी का एक ही डर था कि हम, मेरा तबीयत खराब होगा, ये मेरी माँ का तबीयत खराब होगा, कौन देखेगा हमको, अब ये लड़की ऐसी कर रही है, पत्नी ऐसे कर रही है, इनके परिवार वाले जो कहते हैं वो लड़-, बच्ची लड़की इस, इनकी बेटी सुनती है। और फिर चली गई यहाँ से छोड़ करके घर, आ फाइल वगैरह क्या कर दी थाना, मतलब कि कोर्ट कचहरी चक्कर, तो उनको उनका डर खत्म कर दिए ज्योति जी, अब अपना लिए। अब फिर कह रहा है कि कोई मीडिया परसों आ गए कि लगता है सर फिर हो गया ऐसे ऐसे क्या, हम कहे नहीं, अब वो सब मामला को नहीं क्रो दिए, मामला ठीक है, सिर्फ ज्योति जी को गौना कर दे उनके पिताजी, गौना कर दे, रुसगद्दी कर दे, आराम रहना चाहिए बच्ची को, ससुराल बसना चाहिए, धोती उड़े आकाश। जब बेटी सब ससुराल बस जाती है ना, उनका माता पिता का धोती आंचल आसमान में उड़ता है। ये करना चाहिए, ये तमन्ना मत पालिए कि अभी भी हम लड़का को अपने अथी में रखेंगे, अपने अड्डे पर रखेंगे। आप पवन जी मानने के लिए तैयार नहीं है। पवन जी माँ का एकदम माँ का भक्त है। जो लड़का माता पिता का भक्त रहेगा वो शादी के बाद भी नहीं बदल सकता है। तो गौना कर दीजिए, आराम रहेगी बच्ची। ज्योति जी का भी मन अच्छा लगेगा, कहेगा ससुराल बस रही है। आ पवन जी का माँ का भी मन अच्छा लगेगा। मैं यही कहता हूँ, गाछ को उखाड़िए नहीं, कि किन्हीं का आंगन में गाछ लगा हुआ जी, आप उसको उखाड़ करके अपने आंगन में लगाते हैं, वो लगेगा बड़का गाछ नहीं लगेगा।